बिहार में पारस पहले से ही बदनाम रहा है पटना में उसकी कई कारस्तानिया सामने आई थी लेकिन अब दर्भंगा पारस अस्पताल से भी एक बड़ी ख़बर आ रही है कि यहां भी उसकी लूट पकड़ी गई है जहां दोस्तों मरीजों के साथ यहां पर किस तरह से किया गया मरीज के रिष्टेदारों से उनके साथ दोर्भवार किया गया और ओवर्चार्च करने के बाद दोर्भवार करने के बाद जो शिकायत हुई उसके बाद कारवाई हुई है जहां दोस्तों पूरी खबर देखे है क्योंकि जिलादिकारी ने इस पूरे मामले में जाच बिठाई थी और जाच रिपोर्ट में जो सामने आए वो चौकाने वाला था पारस अस्पताल की चोरी पकड़ी गई कि किस तरह से वो मरीजों के गलत इलाज कर रहा था और किस तरह से उसके मौत के बाद ओवर चार्च करके जादा पैसे जो है वो मांगने को मजबूर कर रहा था और उसके बगड़ शव नहीं दे रहा था देखे ये खबर पूरी समझ लिजे 21 माई को पारस अस्पताल में दिलिप अजीत नाम के एक मरीज को भरती कराया गया जो 9 दिनों तक उसका इलाज वहाँ पर हुआ और उन 9 दिनों के इलाज के बाद उसकी मौत हो यानि शिकात पत्रदार किया गया सीधे जिलाधिकारी को और जिलाधिकारी ने इस मामले में जांच बिठाई तीन सदस्य जांच बिठाई तो पता चला कि इसके पीछे क्या खेल था किस तरह से यहां पर गलत इलाज से उसकी मौत हुई जहां दोस्ते बड़ी चीज यह सा पाएं मरीज को दी गई यह चौकाने वाली बाते सामने आ रही है आप बताईए कैसे इलाज ही ढंक से नहीं किया गया आपको बता दें कि यह बिल जो बनाया गया पहले 2,97,100 रुपे का बिल बनाया गया उसका अंतिम बिल जो बना वो 2,30,500 रुपे का बना तो पहले तो म पिशेंट जब आया तो उसका कोई टेस्ट नहीं हुआ और हायर एंटिबाइटिक और एंटिफंगल दवाएं जो है वो जोंक के दी गई और बिल बनाने के लिए इन दवाओं को दिया गया और यह होता है दरवंगा में कि बिल बनाने के लिए और दवाई कंपनियों से सा माटगाट होता है कमिशन सेट होता है इस वजह से यह सारी चीज होती है और मरीज आपको बता दें कि जांच में यह भी सामने आए कि तीन दिन तक वेंटिलेटर पर था लेकिन नौ दिनों का चार्ज किया गया इसके अलावा पीपी किट्स फेस मास्क एन नाइंटिफाइ गलफ फेश चिल्ड डिस्पोजल सिरिंज का चार्ज भी परतिदिन दर्शाय गया तो यह सब चार्ज मिला करके इन लोगों ने धाई लाग तीन लाग रुपे का बिल बना दिया और आपको बता दें कि नियम के अनुसार एक लाग अठारा हजार रुपे से जादा नहीं ह और भी कई इस तरह के प्राइविट अस्पताल हैं वो किस तरह से मरीजों को लूट रहे हैं और जो लोग शिकायत करते हैं उसके बाद ये कारवाई सामने आती है उनका खेल उजागर होता है और जो लोग अपना घर दुआर जमीन बेच के इलाज कराते हैं चले जाते हैं उनको देखने वाला कोई नहीं है तो ये स्तिती है पारस की फिलाल कारवाई क्या होगी ये देखने वाली बात होगी लेकिन बड़ी चीज़ ये है कि पहले गलत इलाज से मौत और फिर जादा बिल तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रू लाइके जी शेयर किए कमे झाल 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 झाल